Welcome students of class 8th in maths class. Today we will start a new chapter, chapter 6 data handling. Um, in this chapter uh, we start uh, exercise 6A. सबसे पहले हम ये देखेंगे कि जो हमें उन्होंने डाटा दिया होता है वो रॉ डाटा होता है मतलब कहीं से भी उठा के ऐसे ही डाटा दे दिया होता है वो प्रॉपर नहीं होता है उसको हम ग्रुप कर लेते हैं पहले फिर हम उसमें बनाते हैं। इसमें हमने फ्रीक्वेंसी बनानी होती है, जैसे इसमें ये दिया हुआ है, एग्जांपल दिखा रही हूँ मैं कि फिफ्टीन स्टूडेंट्स का दे रखा है। इसमें हमने लिख लेना जैसे नंबर ऑफ़ चिल्ड्रन, फिर टैली मार्क्स, ठीक है, और उसके बाद नंबर ऑफ़ फैमिलीज़, जैसे वन में कितनी फैमिलीज़ आती हैं तो इसको हम करते हैं जैसे वन टू थ्री फोर और फाइव के लिए ये ऊपर वाली लाइन, जैसे टू में थ्री है और यहाँ फ्रीक्वेंसी में हम फाइव लिख देंगे, ठीक है। आपका फर्स्ट क्वेश्चन है एक्सरसाइज सिक्स ए का, the daily wages in rupees of sixteen worker are forty eight, fifty two, fifty six, fifty eight, sixty six, sixty seven, seventy, seventy seven, seventy five, eighty six, eighty four, ninety, hundred, one hundred twenty, one hundred fifty, one hundred seventy five. कह रहा find the frequency table with equal class interval. इसमें क्ला, इक्वल क्लास इंटरवल लेके हमने डेली वेजेस जो हैं उनकी इतनी इतनी है सिक्सटीन वर्कर्स की, तो इसका आपने फ्रीक्वेंसी टेबल बनाना है। इसके लिए हमने इसको ऐसे बनाना है। क्लास इंटरवल को हमने पहले ये देखना होता है कि सबसे छोटा नंबर कितना है। इसमें सबसे छोटा नंबर फोर्टी एट है और सबसे बड़ा नंबर जो है वन सेवेंटी फाइव है। इसके लिए हमने जो क्लास इंटरवल लिया है वो हमने फोर्टी टू सिक्सटी लिया। फोर्टी एट है तो सबसे छोटा नंबर फोर्टी एट है तो इसलिए हमने फोर्टी टू सिक्सटी ले लिया। इसमें आप टेन टेन का गैप भी ले सकते हो, ठीक है। टेन का गैप लोगे तो ये हमारा जो टेबल है वो ज़्यादा लंबा बन जाएगा। इसलिए हमने फोर्टी टू सिक्सटी, सिक्सटी से एट्टी, एट्टी से वन हंड्रेड, वन हंड्रेड से one hundred twenty, one hundred twenty से वन फोर्टी, वन फोर्टी से वन सिक्सटी, वन सिक्सटी से वन एट्टी। लास्ट हमने वन एटी ले लिया क्योंकि हमारा लास्ट जो नंबर है वो वन सेवेंटी फाइव है। अब हमने टैली मार्क्स कैसे करना है, फोर्टी टू सिक्सटी हमने ये देखना है कि इसमें कितने नंबर हैं। देखो फोर्टी से वन, ये फिफ्टी टू है, ये भी फोर्टी और सिक्सटी के बीच में आता है, ये वाला भी फिफ्टी एट भी, बस फिफ्टी एट तक आते हैं हमारे इसमें। तो कितने नंबर है, वन टू थ्री फोर। तो हमने इसमें टैली मार्क्स में one two three four lines लगा दी हैं और फ्रीक्वेंसी इसकी फोर लिख दी है। देखो वन टू थ्री फोर हो गया। नेक्स्ट है सिक्सटी टू एट्टी। अब देखो इसमें one two three four five, ये हमारा हो गया फाइव नंबर हो गया, ठीक है। तो इसके लिए हमने फ्रीक्वेंसी फाइव लिख दी और इसमें हमने जो टैली मार्क बनाने हैं जैसे वन टू थ्री फोर और यहाँ लाइन लगा के ये फाइव हो गया। अब हमने एटी टू हंड्रेड देखना है कि कितने आ रहे हैं। एटी से एटी, देखो एटी के बाद ये आ रही हैं एटी टू हंड्रेड में वन टू थ्री और ये फोर। ये जो हंड्रेड वाला ये नेक्स्ट में लेंगे हम, इसमें नाइन्टी तक लेंगे तो हमारे हो गए थ्री, वन टू थ्री और इधर हमने थ्री लिख दी। नेक्स्ट है वन हंड्रेड से लेके वन हंड्रेड ट्वेंटी तक, तो कितने वन हंड्रेड ट्वेंटी तक खाली ये हंड्रेड वाला आ रहा है, तो हमने ये लिख दिया वन और फ्रीक्वेंसी भी हमारी होगी वन। अब वन ट्वेंटी से लेके वन ट्वेंटी वन फोर्टी तक देखो वन फोर्टी तक भी ये वन ही आ रहा है, वन ट्वेंटी फाइव तक आ रहा है और उससे वन ये वन फिफ्टी हो गया, इसमें भी हमने फ्रीक्वेंसी वन लिख दी और टेलीमार्क भी हमारा वन हो गया। अब है वन सिक्सटी से वन एटी तक, वन सिक्सटी से वन एटी तक भी एक ही आ रहा है वन सेवेंटी फाइव, वो भी हमने एक लिख दिया और यहाँ फ्रीक्वेंसी भी वन होगी। अब हम इनका टोटल करेंगे कितना आ रहा है, four plus five nine, nine plus three twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, ये हमारा सिक्सटीन आ गया। यहाँ बताया था सिक्सटीन वर्कर्स हैं, तो ये वाले नंबर और ये वाली फ्रीक्वेंसी का नंबर जो है वो सेम आना चाहिए, तो इस ये सम आपका इतना ही निकलेगा, ऐसे ही निकलेगा। Now question number second, second question है the telephone bills in rupees of twenty houses of a certain place for a month are. एक मंथ का बीस लोगों का जो टेलीफोन का बिल है वो ऐसे आया है, जैसे two fifty, two fifty five, three twenty four, three hundred twenty six, four twenty five और ऐसे ये सारा जो डाटा है ये बिल्स का दे रखा है ट्वेंटी लोगों का। उसमें कहा उसने arrange the above data in suitable order and form a frequency table taking class interval two hundred to three hundred. इसमें टू हंड्रेड से थ्री हंड्रेड का उसने दे दिया है, तो हमने इसको कैसे बनाना है, जो क्लास इंटरवल है वो लिख दिया हमने टू हंड्रेड से थ्री हंड्रेड, थ्री से थ्री हंड्रेड से फोर हंड्रेड, फोर हंड्रेड से फाइव और लास्ट वाला हमारा कितना है इसमें ट्वेल्व हंड्रेड ट्वेंटी टू है, तो हमने इसको थर्टीन हंड्रेड तक लिख दिया, ठीक है। ऐसे ही फाइव हंड्रेड से सिक्स हंड्रेड, सिक्स से सेवन, सेवन से एट हंड्रेड, एट हंड्रेड से नाइन हंड्रेड, नाइन से वन थाउजेंड, वन थाउजेंड से इलेवन हंड्रेड, इलेवन से ट्वेल्व हंड्रेड, ट्वेल्व हंड्रेड से थर्टीन हंड्रेड, ठीक है। अब हमने इसमें एक आ, मतलब कॉलम बनाना है टेलीमार्क का, एक बनाना है फ्रीक्वेंसी का। अब हमने देखना है कि टू हंड्रेड से थ्री हंड्रेड तक कितने लोग आ रहे हैं। देखो इसको ऑर्डर में लिखा हुआ है इसने। 200 से 300 तक ये दोनों ही आ रहे हैं, 250 और 255। यहाँ हमने फ्रीक्वेंसी लिख ली कितनी, 2, और नंबर भी डाल दिया 2, मतलब टेली मार्क जो है दो लाइनें हमने लगा दी। अब 300 से 400 तक देखो कितने आ रहे हैं, 1 2, बस 2 ही इसमें आ रहे हैं। ये 425 है तो ये नेक्स्ट में आएगा। इसमें भी हमने फ्रीक्वेंसी 2 लिख दी और टेलीमार्क भी 2 लिख दी। अब 400 से 500 तक देखो कितने आ रहे हैं, 400 से 500 तक 1 और 2, ये भी 2 ही आ रहे हैं आपके, ठीक है, ये दोनों लगा दिए। अब 500 से 600 तक काउंट करके देखो ये कितने आ रहे हैं। 500 से 1 2 3 4, बस ये 4 आ रहे हैं, ये 600 से ऊपर का हो गया। 600 से अब और कोई भी देख लेते हैं, नहीं आ रहा है कितना, फोर फाइव हंड्रेड से सिक्स हंड्रेड, फाइव हंड्रेड से one two three four, five hundred से सिक्स हंड्रेड तक देखो मैं फिर से गिना रही हूँ आपको, ये वन टू थ्री फोर और ये एक अंदर ये आ रहा है फाइव हंड्रेड सेवेंटी, तो इसलिए आपके ये नंबर हो गए फाइव हंड्रेड से सिक्स हंड्रेड फाइव। हमने फाइव लिख दिया फ्रीक्वेंसी और ये बना दिए वन टू थ्री फोर और ऊपर से कट करके फाइव। अब सिक्स हंड्रेड से सेवन हंड्रेड कितने बन रहे हैं, सिक्स हंड्रेड से सेवन हंड्रेड भी देखो वन टू थ्री फोर और ये फाइव हो गया आपके, ठीक है, इसमें भी हमने फाइव लगा दिया, फाइव फ्रीक्वेंसी लिख दी। अब सेवन हंड्रेड से एट हंड्रेड देखो, सेवन हंड्रेड से एक ही आ रहा है, ठीक है, एक हमने वहाँ लिख दिया और एक फ्रीक्वेंसी लिख दी। अब एट हंड्रेड से नाइन हंड्रेड तक वो भी एट ये ही आ गया एट नाइन्टी वन ही आ रहा है। अब नाइन हंड्रेड से वन थाउजेंड तक वो भी वन ही आ रहा है। अब वन थाउजेंड से इलेवन हंड्रेड में कोई नंबर नहीं है और इलेवन थाउजेंड से इलेवन हंड्रेड से ट्वेल्व हंड्रेड तक भी कोई नंबर नहीं है, इसे हम एज it is खाली छोड़ देंगे। ट्वेल्व हंड्रेड से थर्टीन हंड्रेड तक भी वन नंबर है। अब हम इसका टोटल कर लेंगे, टू और टू फोर, टू सिक्स, सिक्स और फाइव इलेवन, इलेवन और फाइव सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन और ट्वेंटी। ये वाला नंबर हमारा टोटल जो उसके हाउसेज हैं ट्वेंटी उसके साथ मैच कर रहा है, तो इसलिए ये हमारा सम सही है। No question number third. No question third देखो, the following is the distribution of marks obtained by sixty six students. Sixty six students का इसने ये पूरा टेबल बना के दे दिया, इसमें कुछ क्वेश्चन दिए उनके हमने आंसर देने हैं। Thirty to thirty five number of student है फाइव, ठीक है, थर्टी फाइव से फोर्टी तक एट, फोर्टी से forty five fifteen, forty five से फिफ्टी ट्वेंटी स्टूडेंट्स हैं, फिफ्टी से फिफ्टी फाइव फाइव, फिफ्टी फाइव से सिक्सटी फोर स्टूडेंट्स हैं, ठीक है। ये कोई भी उसने अपना जो चार्ट लिया है, जो डिस्ट्रीब्यूशन है स्टूडेंट्स का को, कोई काम के लिए, मतलब सिक्सटी से सिक्सटी फाइव फोर स्टूडेंट्स आ रहे हैं, सिक्सटी फाइव से सेवेंटी टू, सेवेंटी से सेवेंटी फाइव थ्री। अब इनमें क्वेश्चंस के आपने आंसर देने हैं। कह रहा what is the upper limit of fifty to fifty five. Fifty से फिफ्टी फाइव में अपर लिमिट कौन सी है, तो जो बड़ी वाली होती है ये वाली, ये फिफ्टी फाइव इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब सेकंड है बी पार्ट, कह रहा find the class marks of classes thirty से थर्टी फाइव। अब इसको आपने कैसे निकालना है, दोनों को प्लस करना है और टू से डिवाइड कर देना है। हम इसको लिखेंगे ऐसे बी पार्ट को, ए का आंसर हमने फिफ्टी फाइव लिख देना है, बी का लिखना है आ, class mark of thirty to thirty five. कैसे, thirty plus thirty five upon two, दोनों को प्लस करेंगे थर्टी और थर्टी फाइव को तो आपका आ गया सिक्सटी फाइव अपॉन टू। जब हम इसको डिवाइड करते हैं, देखो मैं आपको इसे डिवाइड करके दिखा रही हूँ, टू से डिवाइड करेंगे टू थ्री जा सिक्स, ऊपर से आ गया फाइव और टू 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 जा सॉरी टू टू जा फोर, वन बचा, यहाँ ज़ीरो और यहाँ ज़ीरो, यहाँ पॉइंट लग गया आपका, ठीक है, थर्टी टू, टू फाइव जा टेन, तो आपका आ गया थर्टी टू पॉइंट फाइव, ठीक है। ऐसे ही आपने दूसरे का करना है, class mark of thirty five to forty equal thirty five plus forty upon two, thirty five और ये कितना आ गया सेवेंटी फाइव अपॉन टू। अब इसको भी आपने डिवाइड करके देख लेना, देखो टू थ्री जा सिक्स और यहाँ से वन गया, टू सेवन जा फोर्टीन और thirty seven point five. No third का है, आपने ऐसे लिखना है class mark of forty to forty five, ठीक है। इसमें forty plus forty five upon two, ये आपका आ गया एट्टी फाइव अपॉन टू, ये आपका आ गया फोर फोर, टू फोर जा एट और टू टू जा four point five, forty two point five. Next है what is the class size, class का साइज क्या है, फाइव है ये। इसमें लिखना आपको क्लास साइज is five, ठीक है, मतलब इनका दोनों का डिफरेंस है जो, जैसे थर्टी से थर्टी फाइव जो है क्लास, जो इंटरवल भी कहते हैं इसको, क्लास साइज कितना है, फाइव है इसका, ठीक है। How many students got mark between forty to sixty, देखो फोर्टी से फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव से फिफ्टी, फिफ्टी से, मतलब उसने ये किया कि forty five to sixty, sorry ये फोर्टी फाइव से फिफ्टी, फिफ्टी से फिफ्टी फाइव, फिफ्टी फाइव से सिक्सटी, इन तीनों का आपने इन तीनों को लेना है और ये वाला जो इनके आए हैं इनको आपने टोटल करके देखना है। देखो फोर्टी टू सिक्सटी हो गया ना, ये ट्वेंटी है, ये फाइव है और ये नाइन है, ठीक है। तो कितना हो गया five plus twenty five plus twenty plus five, twenty five plus four nine, तो आपका आंसर आ गया ट्वेंटी नाइन। तो फिर लिखेंगे हम students got marks between Students between 45 to 60 got marks, students, students between, between 45 to 60 got 29 marks. ठीक है, ये इसी के साथ आपका थर्ड क्वेश्चन जो है खत्म हो जाता है। नेक्स्ट है fourth question, the daily earning of 47 doctors are as follow. मतलब डेली जो कमाते हैं 47 डॉक्टर्स हैं वो इतना इतना कमाते हैं। ठीक है, कितना, 171 10 नंबर ऑफ डॉक्टर्स, मतलब 171 रुपीज़ 10 डॉक्टर कमाते हैं, 322 8 डॉक्टर्स कमाते हैं और 5 डॉक्टर 677 कमाते हैं, 7 डॉक्टर 1530 कमाते हैं, 5 डॉक्टर जो हैं 2400 कमाते हैं, 7 डॉक्टर 3000 कमाते हैं, 3 डॉक्टर 3336 कमाते हैं और 2 डॉक्टर जो हैं 4000 कमाते हैं। कह रहे prepare a frequency distribution table taking equal size, one such class but one such class is 100 to 200, 200 is not included, तो इसमें 200 इंक्लूड नहीं होगा। स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन में जैसे उन्होंने ये दिया है कि आप ऐसा क्लास मार्क ले लेते हो, हाँ, 100 से 200, मतलब जो लास्ट वाली लिमिट अपर लिमिट होती है उसको आपने इंक्लूड नहीं करना होता। देखो अगर हम 100 से 200 लेंगे तो हमारा ये जो है फ्रीक्वेंसी टेबल बहुत लंबा बन जाएगा, इसलिए मैंने जो है वो क्लास इंटरवल जो लिया है वो 100 से 500 है। ठीक है, डेली अर्निंग इन रुपीज़ कितनी है, 100 से 500, 500 से 1000, 1000 से 100, अ, 1500, 1500 से 2000, 2000 से 2500, 2500 से 3000, 3000 से 3500, 3500 से 4000, क्योंकि लास्ट जो अर्निंग है हमारी वो 4000 है। अब देखो उसने हमने क्या करना है कि 100 से लेके 500 तक कितनी आती है। देखो यहाँ मतलब 175 वन भी है और 322 भी है, तो हम इन दोनों को टोटल करके लिख लेंगे। तो हमारा आ गया पहले में 18 है, तो 18 के हमने टैली मार्क लगा लिए 1 2 3 4 और 5, 1 2 3 4 और ये ऊपर वाला काट के 5, ये 5 5 10 15 और 3 18 हो गए। अब 500 से 1000 के बीच में देखो इधर कौन आ रहा है, 677 आ रहे हैं और ये कितने डॉक्टर्स हैं, 5, हमने 5 लिखा, 5 का टैली मार्क बना लिया। अब 1000 से 1500 में कौन कौन आ रहा है, इसमें वो कोई भी नहीं है क्योंकि ये 1530 है, तो ये इस ग्रुप में आ जाएगा 1500 से लेके 2000 वाले तक, ये हमारा 7 आ गया।
आगे टू थाउज़ेंड से टू थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड में कौन सा आएगा? ये वाला आ जाएगा। इसमें हमारे फाइव हैं, ठीक है, फाइव लिख दिया हमने। अब टू थाउज़ेंड से टू थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड से थ्री थाउज़ेंड वाले ग्रुप में कौन सा आएगा? ये वाला आ जाएगा, सेवन वाला। इसमें जो टू थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड से थ्री थाउज़ेंड है, इसमें थ्री थाउज़ेंड तो है, इसमें सेवन है, पर ये लास्ट लिमिट जो है वो इंक्लूड नहीं होती, ये इसमें इंक्लूड होंगी, तो इसलिए थ्री थाउज़ेंड से थ्री थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड में ये दोनों आ जाएँगी। तो ये हमारे पास, हमने यहाँ तो ज़ीरो लिख दिया, यहाँ भी ज़ीरो लिख सकते हो आप, खाली भी छोड़ सकते हो, ज़ीरो भी लिख सकते हो। और थ्री थाउज़ेंड से थ्री थाउज़ेंड फाइव हंड्रेड में हमारे दोनों को जोड़ के टेन बन गई। अब थ्री थाउज़ेंड से फाइव हंड्रेड से लेके फोर थाउज़ेंड तक टू है। अब हम इसके टैली मार्क लगा लेंगे। देखो सेवन है तो वन टू थ्री फोर, ये फाइव सिक्स और सेवन। अब ये फाइव है, वन टू थ्री फोर और ये फाइव, ज़ीरो को छोड़ देंगे, टेन लगाएँगे। अब वन टू थ्री फोर और ये five, one two three four और ये फाइव। अब ये टू वन टू। अब इनको सबको हम टोटल करेंगे तो हमारा टोटल जो है फोर्टी सेवन आ रहा है, ठीक है। इसको आप टोटल करके देख लो, जैसे eighteen plus five twenty three, twenty three plus five sorry seven thirty, thirty five, thirty five plus ten forty five plus two forty seven. तो ये हमारा टोटल आ गया फोर्टी सेवन। अगर हमारा टोटल यही सेम आ रहा है दोनों का तो हमारा आंसर जो है सही है। इसी के साथ स्टूडेंट्स जो आपकी है एक्सरसाइज, आपकी एक्सरसाइज जो है सिक्स ए कंप्लीट हो गई है। So your homework is do exercise six A in your maths notebook. Thank you.